Hello viewers, welcome back to my channel. आज का हमारा ब्लॉग होने वाला है इस ब्यूटीफुल से फैब्रिक बैंगल का। तो चलिए अपना ब्लॉग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको ये चूड़ी ले लेना है अपने साइज से थोड़ी सी बड़ी, फिर हमें इस पर ग्लू लगाना है। यहाँ पे मैंने बी सेवन थाउजेंड यूज़ किया है, अगर आपके पास सिक्स थाउजेंड है उसको भी ले सकते हैं, और नहीं तो आप फैब्रिक वाला जो फेविकॉल आता है उसे ले लीजिए। देन इस तरीके से इसे दूसरी चूड़ी रख के चिपका लीजिए। देन इस पर एक और लेयर लगा लीजिए। इसी तरीके से हम इसमें चारों चूड़ियाँ हैं जो अटैच कर लेंगे। अगर आपको जो कंगन है उसकी विड्थ ज़्यादा रखनी है तो आप एक दो चूड़ी और बढ़ा सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से मैंने चारों चूड़ियाँ चिपका ली है। अब हम मेज़र कर लेते हैं इसकी जो विड्थ है वो कितनी आ रही है। तो देखिए इसकी जो विड्थ है ना वो हाफ इंच आ रही है। ओके, देन हमें अब क्या करना है, ऐसा फैब्रिक लेना है। आपको जिस कलर का बैंगल बनाना है वो फैब्रिक ले लीजिए। तो देखिए इसकी जो मैंने चौड़ाई रखी है ना 1.8 इंच रखी है। ओके, इसकी लंबाई हम कैसे मेज़र करेंगे, ये चूड़ी ले लेंगे, इसके ऊपर इसे पूरा राउंड में रख के देख लेंगे कि हमें इसकी कितनी लंबाई चाहिए। देखिए ऐसे, और थोड़ा सा एक्स्ट्रा में एक इंच बराबर आप फैब्रिक ज़्यादा ले लीजिए। देन अब इस पर क्या करेंगे, हम फैब्रिक वाला ग्लू लगा लेंगे। यहाँ पे आप भी सिक्स थाउजेंड सेवन थाउजेंड का यूज़ मत करिएगा, फैब्रिक वाले ग्लू का ही यूज़ करिएगा, क्योंकि जो हमारे बाकी ग्लू है ना उनके जो स्टेन है वो फैब्रिक पे आ जाते हैं, तो वो फैब्रिक ना जो शाइन है वो ख़त्म हो जाती है और स्टेन स्टेन दिखते हैं। तो इसलिए आप फैब्रिक वाला जो फेविकॉल आता है उसका ही यूज़ कीजिए। अब आप क्या करिएगा, थोड़ा थोड़ा सा ग्लू लगाइएगा और उसे अच्छे से हाथों से फैला लीजिएगा। इवन ग्लू फैले तो बहुत अच्छी बात है, ताकि इससे जो हमारा जो फैब्रिक है वो भी इवन लग जाए। तो इस तरीके से मैं ये सारा जो ग्लू है वो लगा लूँगी। तो देखिए इस तरीके से हमने फैब्रिक चिपका लिया है। अब एक्स्ट्रा में ये फैब्रिक आ बच रहा है ना, तो इसे हम काट देंगे। आप थोड़ा सा एक्स्ट्रा में फैब्रिक लेके चलिएगा। तो देखिए इस तरीके से मैं ये सारा फैब्रिक निकाल दूंगी और एंड है ना इसके, इस चिपकाने से पहले थोड़े से देखिए इस तरीके से ऐसे अंदर की तरफ मोड़ देंगे। वैसे तो ये कॉटन का कपड़ा है तो इसके धागे वगैरह कम खिंचते हैं, पर तो भी आप अंदर कर दीजिए ताकि फिनिशिंग अच्छी आए इसकी। देन अब हमने जो अंदर ग्लू लगाया था ना, तो इस तरीके से ऐसे ये फैब्रिक डाल के पूरे कपड़े को इस तरीके से ऐसे इसके ऊपर लपेट देंगे। अभी क्या करेंगे, हम थोड़ा सा ग्लू और लेंगे, जो हमने कपड़े की एक लेयर लगाई है ना उसके ऊपर डालेंगे, ताकि हमारा जो फैब्रिक है उसके ऊपर ये दूसरा फैब्रिक चिपक जाए। आप जो बैंगल है उसके साइज़ को इस हिसाब से लीजिएगा कि आपके जो फैब्रिक है उसकी थिकनेस कैसी है। अगर फैब्रिक ज़्यादा थिक होगा तो दो साइज़ बैंगल बड़े लीजिएगा, अगर फैब्रिक कम थिक है तो आप क्या करिएगा कि एक साइज़ जो हमारी चूड़ियाँ हैं वो बड़ी ले लीजिएगा।
तो इस तरीके से मैंने इसे पूरा चिपका के रेडी कर लिया है। देन मैं क्या करूँगी, इस पर एक और जो फैब्रिक है उसकी स्ट्रिप चिपकाऊँगी। तो देखिए ये जो फैब्रिक की चौड़ाई है मैंने एक इंच ली है और इसकी लंबाई मैं आपको बता देती हूँ। देखिए इसकी जो लंबाई है वो साढ़े ग्यारह इंच है, ओके। देन हम क्या करेंगे, इसे फोल्ड करेंगे। तो सबसे पहले मैं इसे ऐसे रखूँगी, देन इस पर ग्लू लगाऊँगी और इसे अच्छे से हम फैला लेंगे ग्लू को। देन एक तरफ इस तरीके से ऐसे मोड़ लेंगे अच्छे से। देन क्या करेंगे, इसके ऊपर थोड़ा सा ग्लू और लगाएंगे। ग्लू कम कम क्वांटिटी में लगाइएगा, ये तो फैब्रिक के बाहर आ जाएगा। तो देखिए इस तरीके से हम इसकी इतनी चौड़ाई बना लेंगे। इसी तरीके से हम पूरी जो है स्ट्रिप को फोल्ड करके रेडी कर लेंगे। ये मेरे सूट के मैचिंग का है, बॉटम वेयर और टॉप वेयर का। आप अपने अकॉर्डिंग साड़ी के सूट का जिसका मैचिंग का बनाना चाहें उसका बना सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से पूरी स्ट्रिप मैंने तैयार कर ली है। अब बैंगल पे ये स्टिक चिपका देंगे। तो देखिए इस तरीके से ऐसे। तो आप इसे यहाँ से मत चिपकाइएगा, मैंने गलती से यहाँ पे ग्लू लगा दिया। जहाँ पे जॉइंट है वहाँ से चिपकाइएगा ताकि हमारे सारे जॉइंट एक ही तरफ आ जाए, पूरे में जॉइंट ना दिखे। तो इस तरीके से थोड़ा सा ग्लू लगाएंगे, देन इस स्ट्रिप को चिपका देंगे, देन थोड़ा थोड़ा ग्लू लगाते जाएंगे और इस स्ट्रिप को चिपकाते जाएंगे। तो देखिए हम एंड में आ गए हैं, जो एक्स्ट्रा में स्ट्रिप है उसे काट के अलग कर देंगे। आप भी स्ट्रिप हमेशा एक्स्ट्रा में लें क्योंकि आपकी जो लेंथ है फैब्रिक की वो अलग आपको ज़्यादा या कम लग सकती है कि आपके बैंगल का साइज़ है वो कम या ज़्यादा हो सकता है। तो देखिए इस तरह से चिपक के रेडी हो गया। अब हम इसे डेकोरेट करेंगे। उसके लिए मैं इस तरह के कुंदन लूँगी। देन हम तीन तीन कुंदन के जो फ्लावर है वो बनाएंगे। आप चाहें तो इसे चार भी बना सकते हैं, पर मुझे तीन ही कुंदन इसमें अच्छे लगते हैं तो मैं तीन ही अटैच करूँगी। तो इस तरीके से हम लेंगे, देन पेंसिल में थोड़ा सा ग्लू लगाएंगे और इस तरीके से इनको सीधा ही उठाएंगे पेंसिल से और इस तरीके से इसे चिपका देंगे। तीनों का जो शार्प एज है वो अंदर करेंगे और जो इसका चौड़ा वाला भाग है वो पीछे करेंगे। तो देखिए इस तरीके से हमारा एक फ्लावर बनके तैयार हो गया ना। ऐसे ही हम इस पर फ्लावर बना लेंगे। मैं इसमें टोटल एट फ्लावर बनाऊंगी। आप अपने अकॉर्डिंग इसकी क्वांटिटी ज़्यादा या कम कर सकते हैं। आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हैं, नॉर्मल इसे ऐसे ही पहन सकते हैं। ये ऐसे भी काफ़ी यूनिक लगते हैं। तो इस तरीके से मैं सारे चिपका लूँगी।
अब हम क्या करेंगे, इसमें इकट्ठे बहुत सारा ऐसे ग्लू लगा लेंगे। ओके, अभी बारिश का टाइम है तो इतनी जल्दी ये ड्राई नहीं हो जाता, तो जितने आपको फ्लावर चाहिए पहले आप ऐसे ग्लू लगा लीजिए थोड़े थोड़े हिस्से में, जितने को आप पकड़ रहे हैं उसको छोड़ के। देन इसके ऊपर हम ना ये कुंदन फटाफट लगाते जाएंगे। ये कुंदन लगाने के बाद हम इसे आधा से एक घंटे के लिए छोड़ देंगे ताकि जो हमारे कुंदन है पूरे फिक्स हो जाएं। तो इतना आप छोड़िएगा क्योंकि अभी बरसात का सीज़न है तो फिक्स होने में थोड़ा सा इसे टाइम लगता है। तो देखिए इस तरीके से हमारे पूरे फ्लावर ड्राई हो चुके हैं। तो ये हमारा ब्यूटीफुल बैंगल बनके तैयार है। अगर ब्लॉग पसंद आया तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you for watching.